बिहार में एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर आयोजित की गई शिक्षक बहाली परीक्षा की counselling से रिलेटेड इस वक्त की एक बड़ी और महत्वपूर्ण अपडेट आ रही है। आपको पता ही होगा, बिहार के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में इस समय शिक्षक बहाली की जो counselling है वो ऑफलाइन मोड में चल रही है। हज़ारों अभ्यर्थी दिन भर अलग अलग सेंटर्स पर अपना document verification के लिए पहुंच रहे हैं, लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका document verification यानी कि जो counselling की प्रक्रिया है वो कंप्लीट नहीं हो पा रही है। और इसके पीछे एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि ये गलती जो है वो बीपीएससी की है। बीपीएससी ने जब एग्ज़ाम कंडक्ट कराया था, जब परीक्षा ली थी, उस समय बायोमेट्रिक अटेंडेंस ली गई थी। जो भी बायोमेट्रिक डेटा कलेक्ट किया गया था वो आखिर किस लिए किया गया था। अभी जब अभ्यर्थी अब counselling के लिए पहुंच रहे हैं तो वहां पर उनके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजकर उन्हें वेरीफाई किया जा रहा है। लेकिन जब एग्ज़ाम लिया गया था तब थंब इंप्रेशन यानी कि फिंगरप्रिंट के थ्रू उनका बायोमेट्रिक डेटा कलेक्ट किया गया था। ये दोनों चीज़ें डिफरेंट हैं। उस समय परीक्षा में बहुत सारे अभ्यर्थियों का बायोमेट्रिक डेटा कलेक्ट नहीं भी हो सका था, लेकिन जिस तरह से परीक्षा के समय बायोमेट्रिक डेटा कलेक्ट किया गया था यानी कि थंब इंप्रेशन के थ्रू बायोमेट्रिक अटेंडेंस ली गई थी, सेम टू सेम counselling प्रक्रिया में ये चीज़ अप्लाई क्यों नहीं की जा रही है। हजारों अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके या तो आधार कार्ड में रजिस्टर नहीं किया हुआ है, मोबाइल नंबर कोई रजिस्टर नहीं है, या फिर बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जिनके आधार कार्ड में रजिस्टर किया हुआ मोबाइल नंबर या तो गुम हो गया है या उन्होंने मोबाइल नंबर चेंज कर दिया है और वो मोबाइल नंबर अब उनके पास अवेलेबल नहीं है। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जिनका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर किया हुआ है, मोबाइल नंबर चालू है, लेकिन फिर भी उनके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी है वो नहीं पहुंच पा रहा है, जिस वजह से वो अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। और इसकी जो पूरी जिम्मेदारी है वो बीपीएससी की है। बीपीएससी को document verification में भी बायोमेट्रिक अटेंडेंस का जो सिस्टम है वो लागू करना चाहिए, ताकि जितने भी अभ्यर्थी यहाँ पर परेशान हो रहे हैं केवल एक रीजन की वजह से कि उनके आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी नहीं आ रहा है, फिर वो या तो शिक्षा विभाग के चक्कर लगा रहे हैं या बीपीएससी ऑफिस जा रहे हैं। तो इस चीज़ को बीपीएससी को देखना चाहिए और counselling यानी कि डीवी में भी बायोमेट्रिक लिया जाना चाहिए। जो भी यहाँ पर पॉसिबल परिस्थितियाँ हैं उसको ध्यान में रखते हुए अभ्यर्थियों को सहूलियत दिया जाना चाहिए और ये ओटीपी वाला झाड़ बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे अभ्यर्थियों को प्रॉब्लम हो रही है। अभ्यर्थी के साथ साथ बीपीएससी को ये चीज़ सोचना चाहिए कि बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जिनके आधार कार्ड में या तो मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं होगा, लेकिन फिर भी वो चीज़ वहाँ पर लागू क्यों होगी, आखिर क्यों, इसका रीज़न क्या है। इसके साथ ही यहाँ पर बायोमेट्रिक अटेंडेंस क्यों नहीं ली जा रही है जब अभ्यर्थी थंब इंप्रेशन लगा सकता है, ठीक है, वहाँ पर एग्ज़ाम के समय वहाँ पर बायोमेट्रिक अटेंडेंस ली गई तो document verification बायोमेट्रिक अटेंडेंस क्यों नहीं ली जा रही है। अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा परेशान है, लेकिन बीपीएससी इस ओर ध्यान नहीं दी जा रही। इसके साथ ही बीपीएससी की एक सबसे बड़ी गलती ये है, बीपीएससी के चेयरमैन ये बोल रहे हैं कि हमने बीएड के उन अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी किया है जिनके पास डीएलएड का डिप्लोमा है, लेकिन अब बीएड के ऐसे अभ्यर्थी counselling में पहुँच रहे हैं जिनके पास डीएलएड का कोई भी डिप्लोमा सिप्लोमा कुछ नहीं है और वो counselling में पहुंच रहे हैं, या तो उनको बीपीएससी के जो अधिकारी हैं जो भी counselling वगैरह करा रहे हैं वो या तो उन्हें वहाँ से भगा दे रहे हैं, या फिर कोई एक दो चार अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जिनका BEd का डिग्री होते हुए भी उनको counselling का जो लेटर है वो जारी किया जा रहा है। तो ऐसी बहुत सारी कमियां नज़र आ रही हैं। इसके साथ ही CTET फेल अभ्यर्थियों को भी अब तक बाहर नहीं किया गया है, वैसे बिना ऐसे ही सारे लोगों का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया, जिस वजह से मेरिट बहुत ज़्यादा हाई गई है। इसके साथ ही और भी कई सारे रीज़न है, CTET फेल वालों को सबसे पहले बाहर किया जाना चाहिए। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी जो कमियां हैं वो बीपीएससी में यहाँ पर नज़र आ रही हैं। और इसके साथ ही इसी वजह से यहाँ पर बीपीएससी द्वारा जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया और जो मेरिट लिस्ट जारी की गई, सबसे मेन कमी यह है कि बीपीएससी ने अभी तक स्कोर कार्ड जारी क्यों नहीं किया। Without score card, without merit list के बीपीएससी यहाँ पर counselling कराने के लिए डटी पड़ी है, जिस वजह से हज़ारों नहीं बल्कि लाखों अभ्यर्थी परेशान हो रहे हैं और उन्हें यही नहीं पता चल रहा है कि आखिर इस भर्ती का जो मिनिमम कट ऑफ है वो कितना गया है, यानी कि कितने मेरिट तक के अभ्यर्थियों को, कितने कट ऑफ तक के अभ्यर्थियों को यहाँ पर सिलेक्ट किया गया है। तो इस वजह से जिन अभ्यर्थियों का रिजल्ट हो चुका है वो अभ्यर्थी ऐसा लग रहा है कि वो बाहर खड़े हुए हैं, उनको अंदर जाने के लिए नहीं मिल रहा है, इसलिए क्योंकि उनका नाम जो है मेरिट लिस्ट में आया ही नहीं है। तो बीपीएससी में बहुत सारी ऐसी कमियां नज़र आ रही हैं और लगातार आप देख भी रहे होंगे कि अभ्यर्थी कितना ज़्यादा हंगामा भी कर रहे हैं, लेकिन बीपीएससी इस ओर ध्यान नहीं दे रही है। सबसे मेन चीज़ तो ये कि जो ओटीपी वाला सिस्टम है इसे बंद किया जाना चाहिए और बायोमेट्रिक अटेंडेंस के थ्रू अभ्यर्थियों की counselling कराई जानी चाहिए, ताकि किसी भी अभ्यर्थी को कोई असुविधा ना हो। और बीपीएससी को खुद ये चीज़ देखना चाहिए कि ओटीपी में ओटीपी में कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं। बाकी इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि अदर स्टूडेंट्स को भी इस बारे में जानकारी मिल सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि जो ओटीपी वाला सिस्टम है उसे बंद किया जाए और जल्द से जल्द जो बायोमेट्रिक अटेंडेंस है उसे चालू किया जाए, ताकि सभी अभ्यर्थी बायोमेट्रिक के थ्रू, फिंगरप्रिंट के थ्रू अपनी जो counselling है वो आसानी से करा सकें। इसके साथ ही बीपीएससी को सभी अभ्यर्थियों को, चाहे वो फेल हुआ हो, पास हुआ हो, उसे एक नंबर आया हो चाहे दो नंबर आए हो, सभी अभ्यर्थियों का स्कोर कार्ड जारी किया जाना चाहिए, जैसे कि एस TET में किया जाता है, उसी तरह से CTET में किया जाता है, अदर TET एग्जाम में किया जाता है स्कोर कार्ड जारी, ताकि हर अभ्यर्थी को ये पता चल सके कि उसे कितने नंबर मिले हैं एग्जाम में। ठीक है, तो बीपीएससी में ये बहुत सारी कमियां नजर आ रही हैं। बाकी इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हमारी मांग है कि अभ्यर्थियों में जो भी सहूलियत भरी चीज़ें हैं वो उनकी सारी चीज़ें उन्हें दी जानी चाहिए। इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.